प्यारे बच्चों, मैं मंजू शर्मा आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण में पाठ नौ क्रिया पढ़ेंगे। पाठ नौ क्रिया। क्रिया का अर्थ है किसी काम का करना या होना। अब यहाँ पर कुछ चित्र दिखाए गए हैं और उसके नीचे वाक्य दिए गए हैं जिससे हम क्रिया को समझेंगे। सबसे पहला वाक्य है, रवि टीवी देख रहा है। दूसरा है, रवीना नाच रही है। तीसरे में देखो, बच्चे मॉल में घूम रहे हैं। अब इन तीनों चित्रों में कुछ ना कुछ कार्य हो रहा है। अब किसी काम का होना या करना, उसे हम क्रिया कहते हैं। जैसे टीवी देख रहा है, इसमें क्रिया क्या है? देखना, देख रहा। रवीना नाच रही है, इसमें क्रिया क्या है? नाच रही है। क्या काम हो रहा है इसमें? नाच रही है। तो हम इसमें क्रिया क्या कहेंगे? नाचना। बच्चे मॉल में घूम रहे हैं। अब इसमें क्रिया क्या है? घूमना। क्या कर रहे हैं बच्चे? घूम रहे हैं, इसलिए क्रिया क्या होगी इसमें? घूमना। इसके बाद देखो, इस चित्र में दुकानदार सामान बेच रहा है, आसमान में चिड़िया उड़ रही हैं, शाम मैदान में खेल रहा है। अब इन तीनों चित्रों में ही कोई ना कोई कार्य हो रहा है या कर किया जा रहा है। अब देखिए, दुकानदार सामान बेच रहा है, इसमें क्रिया है क्या है? बेचना। क्या काम हो रहा है? दुकानदार सामान बेच रहा है, तो इसमें बेचना क्या हो जाएगा? क्रिया। अब नेक्स्ट अगले में देखिए, आसमान में चिड़िया उड़ रही हैं, तो इसमें क्रिया क्या है? उड़ना। चिड़िया क्या कर रही है? उड़ रही हैं, इसलिए उड़ना इसमें क्या हो जाएगा? क्रिया। शाम मैदान में खेल रहा है, इसमें क्रिया क्या है? खेलना। अब आपने चित्रों में देखा कि सभी कुछ सभी कुछ न कुछ काम कर रहे हैं। जैसे बताओ कि रवि क्या कर रहा है? टीवी देख रहा है। रवीना क्या कर रही है? नाच रही है। बच्चे क्या कर रहे हैं? घूम रहे हैं। दुकानदार क्या कर रहा है? सामान बेच रहा है। चिड़िया क्या कर रही हैं? उड़ रही हैं। श्याम क्या कर रहा है? खेल रहा है। अब दिए गए चित्रों में काम हो रहे हैं, जैसे देखना, नाचना, घूमना, बेचना, उड़ना, खेलना, ये सभी काम हो रहे हैं और काम का होना या करना क्रिया कहलाता है। ये सारे शब्द काम के होने के बारे में बता रहे हैं, इसलिए बच्चों काम का करना या होना क्रिया कहलाता है।
कुछ काम किए जाते हैं और कुछ काम अपने आप हो जाते हैं। जैसे किए जाने वाले काम कौन से हैं? जैसे विवेक चित्र बना रहा है, इसमें विवेक के द्वारा काम किया जा रहा है। माताजी साड़ी खरीद रही हैं, इसमें माताजी साड़ी खरीद रही हैं, माताजी के द्वारा सामान यानी कि साड़ी खरीदी जा रही है। अब जिसमें हम कार्य को करते हैं, उसे हम काम का करना कहेंगे। और ऐसे काम जो अपने आप होने वाले काम हैं, वो कौन से हैं? जैसे सूरज निकल रहा है, सूरज का निकलना जो अपने आप निकलता है। बारिश हो रही है, बारिश का होना जो अपने आप होता है। तो किसी काम के करने और होने को हम क्रिया कहते हैं। क्रिया का महत्व। क्रिया का महत्व क्या है? वाक्य क्रिया के बिना पूरा नहीं होता, अधूरा ही रहता है। जैसे गरिमा पढ़ डैश। अब क्रिया के बिना ये वाक्य अधूरा है। जैसे नेक्स्ट देखिए, रोहन खेल और डैश। अब क्रिया के बिना ये वाक्य अधूरा है, इसका कोई अर्थ नहीं है। इन वाक्यों का कोई अर्थ मत यानी कि मतलब नहीं निकलता है, इसलिए क्रिया के बिना कोई भी वाक्य पूर्ण नहीं होता। अब इन वाक्यों में क्रिया जोड़कर देखें, जैसे गरिमा पढ़ रही है और रोहन खेल रहा है। क्रिया के प्रयोग से ये वाक्य पूर्ण हो गए हैं। तुमने क्या देखा? क्रिया जुड़ने से अधूरा वाक्य पूरा हो गया। इसलिए हम कह सकते हैं कि जिन शब्दों से किसी काम के होने या करने का पता चले, उसे क्रिया कहते हैं। वो क्रिया कहलाते हैं। अब कुछ क्रिया शब्दों के उदाहरण देखिए। कौन कौन सी क्रियाएँ होती हैं? जैसे खाना, पीना, सोना, उठना, बैठना, काटना, नाचना, उगना, डूबना, नहाना, धोना, देखना, सुनना और हंसना, रोना, खेलना, चलाना, बोलना, गाना, पढ़ना और पढ़ाना, ये सभी क्रिया के उदाहरण हैं। अब इसके बाद देखिए, आओ पाठ दोहराएँ। इसके मुख्य बिंदु हम दोहरा लेते हैं। सबसे पहले देखिए, काम के होने या करने को क्रिया कहते हैं। नेक्स्ट, क्रिया के जुड़ने से वाक्य पूरा होता है। बोलना, पढ़ना, पढ़ाना, देखना आदि क्रियाएँ हैं। इसलिए काम का बोध कराती हूँ, क्रिया मैं कहलाती हूँ। आशा करती हूँ कि आप सभी को पाठ समझ आया होगा। धन्यवाद।